हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं सीयूईटी की। सीयूईटी के लिए भाई देखो यार, इस साल का तो सारा सीयूईटी हो गया, स्टार्ट हो गया, अब नया सेशन स्टार्ट हो रहा है, नवंबर से सारी क्लासेस स्टार्ट हो गई, कुछ कुछ बची हुई है अगर आ, मतलब आपकी कट ऑफ आना या फिर मेरिट लिस्ट आना, जो कि अब इंटरनली ही होने वाली है, सो उसमें अब मतलब है नहीं। हमें नेक्स्ट ईयर का स्टार्ट करना है और 2023 के लिए हमें अभी से तैयारी करना चालू कर देना है ना। तो उसके लिए भाई कैसे क्या कॉलेजेस होने चाहिए, किस कॉलेज में मुझे एडमिशन चाहिए, कौन सी यूनिवर्सिटी में चाहिए, क्या कोर्स मैं लेने वाला हूँ, ये सारी चीज़ें हमको पता होनी चाहिए, है ना। सो उसी लिए हम ये कॉलेज सेगमेंट के अंदर आपको इस चैनल में लेके आए हैं सारे कॉलेजेस का रिव्यू, ताकि आप सारे की सारे कॉलेजेस को अच्छे से समझ पाएँ और फिर एक मन बना पाएँ कि मुझे इस पर्टिकुलर कॉलेज में ही जाना है, इस यूनिवर्सिटी में जाना है, इस पर्टिकुलर सिलेबस को या कोर्स को कंप्लीट करना है, ताकि उस हिसाब से आप तैयारी अभी कर पाएँ, है ना। इसीलिए क्या करना है दोस्तों, मैं भी इसको शेयर कर देना है और चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि सीयूईटी की हर छोटी बड़ी जानकारी और पूरी तैयारी यहीं इसी चैनल पर हो जाए। हम जो बात करने वाले हैं शायद वीडियो में वो है daulat ram college के बारे में। daulat ram college आपको बता दूं delhi university से एफिलिएटेड कॉलेज है और ये गर्ल्स कॉलेज है, याद रखिए। क्या है भाई, गर्ल्स कॉलेज है। सो ये मोस्टली गर्ल्स के लिए, बहुत सारी गर्ल्स के लिए, अगर मिरांडा या लेडी श्री राम हमको नहीं मिल पाता है तो हम यहाँ दौलत राम का सोचते हैं या फिर उसके बाद अदिति का सोच लेते हैं। तो क्या करना है ये आपको देखना है, सारे कॉलेजेस के रिव्यूज़ पड़े हुए हैं चैनल पर, तो एक बार देख लीजिएगा उसको। हम बात यहाँ daulat ram college की करने वाले हैं। ये daulat ram college जो है ये इसका कैंपस है, देख पा रहे होंगे, ये ये कॉलेज का कैंपस आपको अच्छा लगेगा, ऐसा बहुत ख़राब नहीं है, अच्छा पुराना स्ट्रक्चर है ये, क्योंकि बहुत पुराना कॉलेज है, बहुत पुराना इन द सेंस नाइनटीन सिक्सटीज़ के आसपास स्टैब्लिशमेंट है इसका, ठीक है। सो अच्छा कॉलेज है, जैसे आप देख पा रहे होंगे स्टैब्लिशमेंट आपका नाइनटीन सिक्सटीज़ का है, है ना। 1960 में स्टैब्लिश किया गया था। टाइप की बात करें तो पब्लिक कॉलेज है और यहाँ पर ये कोएड कॉलेज नहीं है, केवल गर्ल्स कॉलेज है, यहाँ गर्ल्स ही आपके एडमिशन ले सकते हैं। एफिलिएशन बात करें तो delhi university का एफिलिएशन है। लोकेशंस की बात करें तो पटेल नगर, पटेल मार्ग है एक्चुअली ये, और म्योरिस नगर में है जो कि दिल्ली में पड़ जाता है, ठीक है भाई। कोई दिक्कत परेशानी। आगे वेबसाइट की बात करें, हाँ ये ज़रूरी है आपके लिए, क्यों? क्योंकि इसी पर आगे की सारी की सारी जानकारी इस पर्टिकुलर कॉलेज से संबंधित आपको मिलने वाली है। दौलत राम यानी डॉक्टर नहीं है वो, है ना, D R dot D U dot A C dot I N, ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है इस कॉलेज की, जिसको आपको बार बार, अगर ये आपका ड्रीम कॉलेज होने वाला है तो इसको तो आपको भैया क्या करके रखना है, ये ये साइट तो आपको याद होनी चाहिए जब चाहे इसकी जानकारी और चीज़ों को आपको रिव्यूज कर पाओ, ठीक है। कैंपस एरिया की बात करें तो तेरह एकड़ का कैंपस एकड़ एरिया है और कैंपस बहुत अच्छा है, मतलब मैं तो नहीं गया हूँ, ऑब्वियसली बात है, लेकिन सारी फोटोज़ और बाकी चीज़ों को देखने के बाद मुझे लगा कि अच्छा कॉलेज है, ठीक है। सो तेरह एकड़ में फैला हुआ है। रैंकिंग की बात कर ले तो N I R F twenty twenty two में रैंकिंग जो है वो उनतीसवीं रैंक इनको दी हुई है, तो यार कहीं से खराब नहीं, उनतीस बी रैंक का कॉलेज मतलब अपने आप में बहुत अच्छा होता है। विजन इनका जो है वो क्या है, imparting Liberal education to women, women के लिए ये वैसे भी क्योंकि गर्ल्स कॉलेज है ऑब्वियसली बात है, सो वुमेन्स के लिए ये यहाँ पर एजुकेशन के लिए क्या करने वाले हैं, एम्पावर करने वाले हैं, एम्पावरमेंट, वुमन एम्पावरमेंट। कनेक्टिविटी की बात कर ले भाई तो आप एज अ गर्ल यहाँ इस कॉलेज में पढ़ने वाले हैं और आसपास रहना है, जाना है, घूमना फिरना है, तो कनेक्टिविटी एक बहुत बड़ा इशू होता है। हालांकि मैं आपको बता दूं delhi university के अंदर कनेक्टिविटी का कभी कोई इशू नहीं है, किसी भी कॉलेज की बात कर ले हम वहाँ पे नहीं है। यहाँ पर नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन की अगर हम बात करें तो भाई विश्वविद्यालय वाला जो मेट्रो स्टेशन है येलो लाइन पर, वो आपको सबसे ज़्यादा नज़दीक पड़ता है। नहीं तो अगर आप रेलवे स्टेशन जाना चाहें तो दोनों रेलवे स्टेशन, चाहे वो ओल्ड दिल्ली का हो न्यू दिल्ली का हो, ये भी पास ही पड़ते हैं। और एयरपोर्ट तो आपका इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, जहां भी जाना चाहें आप जा सकते हैं। बहुत बढ़िया। इसके बाद हम कनेक्टिविटी के बाद कोर्सेज की बात करेंगे भाई, कौन कौन से कोर्सेज ऑफर करे जाते हैं यहाँ पर डॉक्टर कॉलेज में, है ना, DR college. BA programme simple आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर चाहें तो बीकॉम भी कर सकते हैं, बीकॉम ऑनर्स के प्रोग्राम्स भी हैं यहाँ पर, कोर्सेज हैं। साथ ही साथ बीए ऑनर्स के कोर्सेज हैं जिनमें इकोनॉमिक्स हो गया, इंग्लिश, हिंदी, हिस्ट्री हो गया, फिलोसफी, पॉलिटिकल साइंस, साइकोलॉजी और संस्कृत। इसके अलावा बीएससी प्रोग्राम आप लाइफ साइंसेज में कर सकते हैं, बीएससी ऑनर्स कर सकते हैं, बायोकेमिस्ट्री में, बॉटनी में, केमिस्ट्री में, मैथमेटिक्स में, फिजिक्स में, जूलॉजी में। तो ये सारे के सारे आपके यहाँ पर कोर्सेज हैं। जो कोर्सेज कंडक्ट कराए जाते हैं वो पर्टिकुलर डिपार्टमेंट्स होते हैं जो यहाँ पर सारी चीज़ों के लिए जिम्मेदार होते हैं। तो कौन कौन से डिपार्टमेंट्स हैं यहाँ daulat ram college में? भैया आपके बहुत सारे डिपार्टमेंट्स आप देख पा रहे होंगे। यहाँ डिपार्टमेंट ऑफ बॉटनी हो गया, इंग्लिश हो गया, इकोनॉमिक्स है, पॉलिटिकल साइंस है, biochemistry, music, philosophy, physical education, zoology, physics, history, commerce, chemistry, mathematics, psychology, Sanskrit, Hindi और एनएचई। ये सारे के सारे डिपार्टमेंट्स हैं, ये रिलेटेबल अपने कोर्स इसको कंडक्ट कराते हैं। सारा जिम्मा जो है वो इनके ही कंधों पर है, तो यही डिपार्टमेंट आपके सर्वे सर्वा होने वाले हैं यहाँ पे। इसके अलावा एडमिशन प्रोसेस की बात करें भाई तो हम इसीलिए स्टार्ट कर रहे हैं सारी चीज़ों को ताकि अभी से, इस साल का तो हो गया जो था, है ना, नेक्स्ट ईयर के लिए हम प्रिपेयर कर रहे हैं, जो अभी ट्वेल्थ में है या पीजी करना चाहते हैं उनकी बात करें तो भाई साहब यहाँ पर साफ सुथरे अक्षरों में आप इस चीज़ को दिमाग में डाल लो कि जो नेक्स्ट ईयर यानी कि 2023 की हम बात कर रहे हैं, इसमें अगर एडमिशन आपको चाहिए daulat ram college में तो इसके लिए सीधी सीधी बात है सीयूईटी एग्जाम के बेसिस पर ही ये कॉलेज आपको मिलने वाला है। तो इसलिए आपको क्या करना है, सीयूईटी को बहुत हल्के में नहीं लेना है, अब ये बहुत भारी हो गया, ठीक है ना। तो सीयूईटी यूजी आपको देना पड़ेगा और 2023 ये सारी चीज़ों के लिए वीडियो मैंने बना चुका है कि कब होने वाला है, क्या कंडक्शन होगा, कब का डेट्स वगैरह सारी चीज़ें मैं बना चुका हूँ, चैनल पर पड़ी है वीडियो, देख लीजिएगा। और भैया इसके अलावा याद रखिए कि ट्वेल्थ में।
आपका स्कोर अच्छा हो। देखिए कट ऑफ पे डिपेंड करती है सारी चीज़ें, मेरिट बनती है तो हर चीज़ को देखा जाता है। तो प्लीज़ आपको ट्वेल्थ या बोर्ड एग्जाम्स पर भी फोकस करना है। उसकी स्ट्रेटेजी का वीडियो भी मैं यहाँ पर चैनल पर डाल चुका हूँ, एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। एडमिशन के बाद बात आती है फ़ी की। तो फ़ी एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है किसी भी बच्चे के लिए, किसी भी परिवार के लिए। याद रखिए फीस स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा नहीं है यहाँ पर। आप उन्नीस से बीस हज़ार रुपये पर एनम का यहाँ पर फीस स्ट्रक्चर है, बीस हज़ार रुपये मान सकते हैं हम, किसी भी कोर्स की बात करें मैक्सिमम बीस हज़ार रुपये सालाना आपको यहाँ खर्च करना होता है। उसके अलावा आपका रहना खाना है और ऊपर के खर्च, ठीक है। सो ये सारा आपका यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर होने वाला है। अलग अलग स्कॉलरशिप्स आपको मिल जाती हैं, चाहे वो मेरिट कम स्कॉलरशिप्स हो, है ना, मेरिट कम हो। इसके अलावा अगर बात करें तो आपकी कैटेगरी वाइज भी बहुत सारी स्कॉलरशिप्स हैं। साथ ही साथ यहाँ पर फाइनेंशियली जो पीछे पिछड़े हुए हैं, बैकवर्ड है, उन सभी के लिए, नीडी स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत सारी अलग अलग स्कॉलरशिप यहाँ पर कॉलेज प्रोवाइड कर देता है, ताकि महिलाओं की पढ़ाई पीछे ना हो पाए वो, है ना। वुमेन एम्पावरमेंट तो चल ही रहा है, हालांकि एक से एक अलमनाई भी इस कॉलेज से निकली हुई, बहुत सारे यहाँ के स्टूडेंट हैं, अलमनाई में हम डिस्कस करेंगे बहुत अच्छे से। एकोमोडेशन की बात कर ले तो भाई हाँ, बहुत सारे कॉलेजेस में आपको पता होगा गर्ल्स कॉलेज में कि हॉस्टल फैसिलिटी की समस्या रहती है delhi university के अंदर, है ना, लेकिन यहाँ नहीं है, ठीक है। यहाँ हॉस्टल फैसिलिटी अवेलेबल है, साथ ही साथ आस पड़ोस में पीजी, हॉस्टल्स, फ्लैट्स, रूम, सारी चीज़ें अवेलेबल हैं कैंपस के पास में। पाँच हज़ार रुपये से स्टार्टिंग है इन सारी चीज़ों की, तो बहुत ज़्यादा ये है नहीं, यानी कि आप मान के चलिए ट्वेंटी के के आसपास आपकी एक सिलेबस की या कोर्स की फ़ी लगनी है ईयर की, और पाँच हज़ार रुपये से स्टार्टिंग है, छः हज़ार सात हज़ार भी मान लें तो सात और चौदह, है ना, एटी फोर ये हो गया, है ना, ये खर्चा है आपका रहने खाने का। तो लगभग एक लाख के आसपास में आप पढ़ाई कर सकते हो delhi university में, ठीक है भाई। चलिए इसके बाद हम बात करें तो फैसिलिटीज़ क्या क्या है इस कॉलेज में। भाई फैसिलिटीज़ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, क्यों? क्योंकि यार हमें पढ़ना है, पढ़ाई के साथ साथ हमारे लिए और क्या क्या फैसिलिटी अवेलेबल है उस पर्टिकुलर कॉलेज में, तभी तो जाके मन लगेगा ना भाई। केवल पढ़ने जाना है, पता चले बुक ही ना मिले तो फिर कैसी फैसिलिटी है ना। हॉस्टल फैसिलिटी तो हमने देख ही ली है। इसके अलावा कॉलेज में आप देखेंगे तो लाइब्रेरी फैसिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि हम भाई पढ़ने के हिसाब से ही जा रहे हैं, बिना उसके तो जा नहीं रहे, मस्ती के लिए नहीं जा रहे ना, पढ़ना है हमको। और गर्ल्स तो वैसे भी पढ़ाई में बहुत अच्छी होती हैं, उनका तो पढ़ाई में मन लगा रहता है, है ना। सो लाइब्रेरी बहुत इंपॉर्टेंट है, और यहाँ पर एक लाख बीस हज़ार से ज़्यादा बुक्स का कलेक्शन मिल जाएगा लाइब्रेरी में आपको। मंडे टू फ्राइडे टाइमिंग है भैया, वही दस से पाँच वाला टाइमिंग है, पूरी डिजिटल लाइब्रेरी है आपकी, सारी चीज़ें वहाँ पर रिकॉर्ड होती हैं। सैटरडे को भी आपको क्या होता है, आप जा सकते हो, ओपन रहती है लाइब्रेरी, लेकिन वही बुक्स लेना रिटर्न करना वाला काम नहीं हो पाता है, है ना। सो बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारी चीज़ें। सेपरेट ब्रेल सेक्शन भी यहाँ पर है, याद रखिएगा।
ताकि जो डिसेबल बच्चे हैं, जो फिजिकली चैलेंज्ड बच्चे हैं, उनके लिए भी आपको ये प्रॉपर व्यवस्थाएं हैं और कॉरिडोर वगैरह की व्यवस्थाएं भी हैं। तो सारे बच्चों के लिए यहाँ पढ़ाई के लिए बहुत अच्छी फैसिलिटी है लाइब्रेरी की। साथ ही साथ टीचर स्टडी रूम की अगर हम बात करें तो टीचर स्टडी रूम जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर इक्विप्ड, वेल इक्विप्ड है, इसमें सारी कंप्यूटर फैसिलिटी हो गई, लॉकर्स हो गई, सारी चीज़ें आपको ईजीली रिसर्च और स्टडी मटेरियल के लिए टीचर स्टडी रूम में आप जा सकते हैं। कॉलेज ऑडिटोरियम तो भाई हर कॉलेज में होना अनिवार्य है। ऑडिटोरियम यार देखो सारे फंक्शंस होते हैं, कोई भी चर्चाएं होती हैं, कॉन्फ्रेंसेज होती हैं, वो सारी चीज़ें अगर बहुत सारे बच्चों को इंक्लूड करना है तो ऑडिटोरियम ही सबसे अच्छी चीज़ होती है। तो भैया सद्भावना भवन के नाम से ये इनका ऑडिटोरियम है। यहाँ पर लार्ज स्टेज है और साथ ही साथ यहाँ पर कैपेसिटी है चौदह सौ बच्चों की, जिसको आप क्या कर सकते हो, इसमें प्रोग्राम कर सकते हो। तो बहुत अच्छा ऑडिटोरियम है, यहाँ पर इवेंट्स वगैरह होते ही रहते हैं। कॉन्फ्रेंस हॉल भी है भाई आपका यहाँ पे, ऑब्वियसली बात है होना ही चाहिए कॉन्फ्रेंस हॉल। ये बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है लेकिन दो सौ बच्चों की कैपेसिटी का है, दो सौ बच्चे या कोई भी दो सौ व्यक्तियों की कैपेसिटी की है, जिसमें फुल्ली एयर कंडीशंस, वाईफाई इनेबल, ये डिजिटल प्रोजेक्शन के साथ साथ ये कॉन्फ्रेंस हॉल है जिसमें आप किसी भी प्रकार की एकेडमिक वर्कशॉप हो या फिर सेमिनार हो, ये सारे लार्ज नंबर पर आप यहाँ पर कंडक्ट करते रहते हैं, सारी चीज़ें होती रहती हैं। सेमिनार हॉल में आगे बात करें तो यहाँ पर मल्टीफेरियस एक्टिविटीज़ हो जाती हैं, एयर कंडीशन और ये सारी कैपेसिटी दोस्तों ये आपने देख ही लिया था। एम्पी थिएटर, दिस ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एम्पी थिएटर यानी बाहर वाला थिएटर है, ये बाहर बैठ के जो जिसको बोलते हैं ना खुला हुआ पूरा, है ना, ओपन थिएटर जिसको बोलते हैं। सो एम्पी थिएटर है, यहाँ पर एक्टिविटीज़ होती रहती हैं, नुक्कड़ नाटक है, सोसाइटीज़ की प्रैक्टिस होती रहती है, डांस परफॉर्मेंस होते रहते हैं, सारी चीज़ें हैं। मतलब इवेंट्स की बात करें तो भाई अगर हमें पढ़ाई के लिए जाना है तो मस्ती भी होनी चाहिए, कॉलेज लाइफ, कैंपस लाइफ क्या है, तो ये ही तो सारी चीज़ें हैं जो एक बच्चे के लिए अनिवार्य होती है। किसी भी कॉलेज में ये चीज़ें होना बहुत इंपॉर्टेंट है। मेडिकल फैसिलिटी आपको पता ही है, एज अ गर्ल्स कॉलेज के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है मेडिकल रूम की बात, तो बिल्कुल अवेलेबल है यहाँ सारी व्यवस्था है, फर्स्ट एड से लेके हर कुछ। लेकिन अगर कोई भी सीरियस या इमरजेंसी की प्रोग्राम समस्या होती है तो भाई आपको पर्टिकुलर हॉस्पिटलाइजेशन की व्यवस्था भी यहाँ पर है, ठीक है, याद रखिएगा। कॉलेज कैंटीन तो भैया कैंटीन तो प्यार है यार, है ना। सो कैंटीन में तो चाय और सारी चीज़ें जो डिपेंड करता है, भाई लड़कों के लिए चाय इंपॉर्टेंट होती है, गर्ल्स के साथ है कॉफ़ी और कोल्ड कॉफ़ी और बाकी की चीज़ें, लेकिन ठीक है हर एक वैरायटी की चीज़ें यहाँ ऑफर होती है यहाँ पर, ठीक है। रेट्स की बात करें तो नॉमिनल है, कोई ऊट पटांग ऐसे कुछ भी रेट्स नहीं होते, ठीक है। यहाँ अच्छी कैंटीन की व्यवस्था भी है, साथ ही साथ यहाँ पर नेस्कैफे का कॉर्नर भी आया है, है। नेस्कैफे का कॉर्नर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है गर्ल्स के लिए, ठीक है भाई। तो सारी चीज़ें हैं, बैंक की व्यवस्था भी है। बैंक क्यों व्यवस्था है यार, पैसे तो है ना, बिन पैसे सब सुनना भाई। तो सारा सारा है यहाँ पर ब्रांच है ओवरसीज बैंक की, जिसमें आपका क्या हो जाएगा, अकाउंट ओपन हो जाएगा, एटीएम फैसिलिटी मिल जाएगी, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर बैंक के माध्यम से सारी हो जाएगी। प्लेसमेंट सेल जो बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी कॉलेज के लिए भाई साहब, क्योंकि प्लेसमेंट हम पढ़ने आए हैं, ऑब्वियसली बात है, पढ़ने आए हैं, मस्ती करने भी आए हैं। मस्ती करने के बाद हमारी पढ़ाई की मेहनत की जो है हमें क्या मिलने वाली है, कुछ प्रोत्साहन मिलने वाला। उसके बाद क्या होगा, मतलब पढ़ाई के बाद क्या करेंगे, हर व्यक्ति चाहता है जॉब करना है। सो प्लेसमेंट सेल यानी टीएनपी जिसको बोलते हैं, ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट सेल, इसका बहुत बहुत ज़्यादा महत्व बढ़ जाता है किसी भी कॉलेज के लिए। और यही कॉलेज है, यही जो कॉलेज का अंदर का सेल है, बेसिकली डिपार्टमेंट है, यही उस कॉलेज की प्रतिभाओं के साथ साथ उसका नाम बढ़ाता रहता है। क्यों? जितना अच्छा परफॉर्मेंस टीएनपी सेल का होगा, यानी जितने ज़्यादा प्लेसमेंट्स आप दोगे कॉलेज में, उतना ही नाम ज़्यादा होगा, हर बच्चा चाहेगा आपके कॉलेज में पढ़ना। तो यहाँ टीएनपी के साथ भी है कि ये वो वर्क्स वर्क्स के साथ यहाँ डेलीकेशन और इंथुजियास्म प्रोवाइड करते रहते हैं। इंटर्नशिप के साथ साथ रिक्रूटमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ भी बच्चों को प्रोवाइड कराते हैं। और यहाँ पर हम उसके बाद देखेंगे क्या आरओ वाटर की फैसिलिटी बिल्कुल इंपॉर्टेंट है आज के समय में। दिल्ली जैसी जगह पे यार बहुत ज़्यादा प्रदूषण है और चीज़ें ख़राब है, यमुना नदी का पानी गंदा है, फिर क्या करेंगे भाई, तो हर जगह बॉटल लेके तो नहीं फिर सकते हम आरओ की, है ना। लेकिन आरओ फैसिलिटी है, अपनी बॉटल में पानी भर के तो फिर सकते हैं। तो आरओ सिस्टम के साथ सारी व्यवस्था है। वाईफाई कनेक्टिविटी ये लगभग हर कॉलेज में आजकल चूँकि डिजिटल हो रहा है इंडिया और हो गया है इंडिया मैक्सिमम बड़ी बड़ी सिटीज़ में, तो वाईफाई कनेक्टिविटी आपको हर कैंपस कैंपस में मिल जाएगी। सीसीटीवी सर्वाइलेंस इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि गर्ल्स कॉलेज है और भैया सुरक्षा ही बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है यहाँ। तो सर्वाइलेंस के लिए सीसीटीवी की व्यवस्था है, गार्ड्स वगैरह सारी फैसिलिटी आपको अवेलेबल है। हॉस्टल फैसिलिटी आपको पता ही है, हमने डिस्कस किया है कि हॉस्टल फैसिलिटी है यहाँ पर, जिसके अंतर्गत आप देखोगे तो वेल इक्विप्ड है, अलग अलग मॉडर्न फैसिलिटीज़ हैं, अमेनिटीज़ हैं, जैसे कि एयर कंडीशन रूम है, laundry, free wifi, computer room, medical facility, ये सारी तमाम सुविधाएं जो है यहाँ पर बच्चों के रहने के लिए करी हुई है। ग्रीन राइड, ओ हो हो हो, बहुत बढ़िया। आजकल क्योंकि दिल्ली में बहुत ज़्यादा मुद्दा है इन्वायरमेंट पॉल्यूशन से लेके, है ना। सो यहाँ पे क्या किया हुआ है कि भाई साहब आपका ग्रीन राइड की व्यवस्था करी हुई है। ग्रीन राइड मतलब समझ पा रहे हैं, साइकिल से घूमो फिरो, हाँ ये अच्छी चीज़ है, ठीक है। इसके अलावा कॉम्प्लेक्स जिम्नेजियम, ये सारी व्यवस्थाएं हैं। फिटनेस फिटनेस फ्रीक होती है गर्ल्स के लिए, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि वो अच्छे दिखे, है ना। सो ये सारी तमाम व्यवस्थाएं हैं इनके लिए, ट्रेनर, एक्सरसाइज और सारी चीज़ें, जिम वगैरह, ट्रेडमिल वगैरह, हर चीज़, दौड़ भाग कूद सब सब आप यहाँ पे कर सकते हो, सारी अवेलेबिलिटी है। ईमेल्स, ईमेल आईडी और एजुकेशनल पर्पस के लिए आप भैया ये सारी व्यवस्थाएं हैं, या बच्चों के लिए रोल नंबर, उनकी ईमेल आईडी और सारी चीज़ें कॉलेज कैंपस के लाइफ की बनाई जाती है। और कुछ है नहीं, रिसर्च फैसिलिटी भी अवेलेबल है यहाँ पर, तो आप जाके रिसर्च भी कर सकते हैं।
placement ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि यही जो है ये कॉलेज का पूरा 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 कच्चा चिट्ठा रख देता है, है ना। हाँ, कि कॉलेज में व्यवस्थाएं बहुत अच्छी है, सारी चीज़ें हैं, अच्छी बिल्डिंग है, सारी व्यवस्थाएं, उसके बावजूद अगर बच्चे नहीं कैंपस में जा रहे हैं तो क्या समस्या है? या तो टीएनपी सेल अपना काम पूरा नहीं कर रहा है या फिर पढ़ाई वहाँ हो नहीं रही है, दिखावा ज़्यादा चल रहा है। तो भाई ये प्लेसमेंट की चीज़ होती है। यहाँ पर ग्रॉस पैकेज की बात करें तो 3.25 करोड़ के टोटल पैकेजेस गए हुए हैं लास्ट ईयर की बात करें। जो हाईएस्ट पैकेज गया है 19.25 एलपीए का, 19.25 लाख टोटल साल में ये आपका पैकेज है, हाईएस्ट पैकेज। और यहाँ पर एवरेज पैकेज 4.9 एलपीए का गया है। देखो यार यूजी प्रोग्राम्स हैं ये सारे, यूजी प्रोग्राम्स में इतना अच्छा पैकेज आजकल इंजीनियरों को भी नहीं मिलता, सच बता रहा हूँ मैं, ठीक है। तो भाई ये ऑन एन एवरेज पैकेज 4.9 का 5 लाख के आसपास का अगर सालाना आपका पैकेज है तो कहीं से ख़राब नहीं है स्टार्टिंग में, ठीक है। नंबर ऑफ ऑफर्स की बात करें तो 71 प्लस 70 से ज़्यादा यहाँ पर ऑफर्स दिए गए हैं बच्चों को लास्ट ईयर। और टोटल जो इंटर्नशिप के लिए कंपनीज के साथ टाई अप है वो 120 कंपनी है। और साथ ही साथ जो टॉप रिक्रूटर्स रहे हैं टोटल, उनमें आपके टोटल 85 से ज़्यादा रिक्रूटर्स हैं जो यहाँ आके क्या है बच्चों को रिक्रूट करते हैं। सो अच्छा प्लेसमेंट रिकॉर्ड है इनका, कहीं से ख़राब मुझे तो नहीं लगा है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर इवेंट्स की बात करें, सेमिनार्स की बात करें, वेबिनार्स ऑर्गेनाइज करे जाते हैं किसके लिए, बच्चों की ट्रेनिंग के लिए, सारी चीज़ों की। क्योंकि यार देखो हम बच्चों को तराश रहे हैं, ऑब्वियसली बात है, टीचर का काम क्या है एक बच्चे को अच्छा बनाना। और भाई यहाँ पे अगर वो काम हो रहे हैं वेबिनार सेमिनार, चूँकि डिजिटल ज़्यादा हो गया है ना माहौल, सो भाई वेबिनार सेमिनार्स वगैरह ये ऑनलाइन होते हैं या ऑफलाइन भी होते हैं, ताकि बच्चों को क्या है एक ट्रेनिंग जो प्रॉपर दी जा सके उनके फ्यूचर के लिए, वो यहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाती है। भैया रिक्रूटमेंट्स पार्टनर्स की बात करें तो ये देख पा रहे होंगे बायजूस, बाय ट्रेस विस्टा, इसके बाद डी शॉ, ग्रीन डिजिट्स, SP global, L N T हो गया, सारे के सारे ये इनके विप्रो विप्रो सब क्या है रिक्रूटमेंट पार्टनर्स या टॉप रिक्रूटर्स हैं। इंटर्नशिप के लिए ये आपके पार्टनर्स हैं भाई, आपके बेलाकी हो गया, यहाँ पर ईडुकी हो गया, ग्रो अप हो गया, ठीक है, कैश करो हो गया, इंटर्न साला, ओ हो हो, उसके अलावा राइटर, के बाद पिकॉक शोलर, ठीक है, ये प्रिपरेशन वगैरह सारी ये सब आपके इंटर्नशिप के लिए इनके पार्टनर्स हैं तो बच्चों को इंटर्नशिप कराते हैं ताकि वो अपने फ्यूचर को और सिक्योर कर पाए पढ़ाई के मामले में। सोसाइटीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बच्चियाँ जो है या गर्ल्स जो है मोस्टली बहुत सारी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होना चाहती हैं, सो ये सारी की सारी एक्टिविटीज़, सोसाइटीज़, ग्रुपिंग्स वगैरह यहाँ इस कॉलेज में पर्टिकुलर है। चाहे तो आप एनएसएस, एनसीसी इसको ज्वाइन कर सकते हैं। म्यूज़िक सोसाइटी है।
अलाया। इसके अलावा क्लासिकल डांस सोसाइटी है अनहात, ठीक है। यहाँ पर भैया डिबेटिंग सोसाइटी भी है, वाद विवाद करो, जिसमें तो सबसे अच्छी होती है गर्ल्स, ऑब्वियस सी बात है, है ना। इसके अलावा धारा है, ये इको क्लब है, वेस्टर्न म्यूजिक सोसाइटी है जिसका नाम एनकोर है। सो ये सारी सोसाइटीज़ है भाई यहाँ पर कॉलेज में, जो और भी है भाई। इमेजियम, इमेजियम है ना, इमेजियम जो है ये पोएट्री सोसाइटी है। इसके बाद मैजिक लैंटर्न एंड सेपिया, ये फिल्म और फोटोग्राफी के लिए सोसाइटी है यहाँ पर। मेमीसिस, मीसिस मतलब मीम्स वगैरह जो बनाते हैं वो भी या थिएटर सोसाइटी है, ठीक है। सेपिया है ये फोटोग्राफी सोसाइटी है। तजागना है ये क्विज सोसाइटी है यहाँ पर। वेस्टर्न डांस सोसाइटी है जेनिथ करके। और भैया स्पेक्ट्रा है जो कि फाइन आर्ट सोसाइटी है। तो ये सारी की सारी सोसाइटीज़ हैं बच्चों के लिए, कहीं से कोई कमी नहीं है यार। जितना इन्वॉल्व होना है हर एक फील्ड में आप यहाँ पर इन सोसाइटीज़ के माध्यम से क्या इन्वॉल्व हो सकते हो। साइबर सेल भाई भाई क्योंकि डिजिटल हो रहा है इंडिया, इसीलिए समस्याएं भी बढ़ रही हैं इंडिया में, और डिजिटली बहुत सारी थ्रेट्स हो गई, बहुत सारी घटनाएं हैं जो हो रही हैं, इसीलिए उसके बचाव के लिए यहाँ पर साइबर सेल भी है जो कि अवेयर करता है किसी भी प्रकार की साइबर घटनाओं से रिलेटेड जो गलत है। सो साइबर स्पेस हो गया, explore the challenges and opportunity offered by the space, ठीक है। सो ये सारी की सारी व्यवस्थाएं साइबर सेल के लिए इन्होंने साइबर सेल के माध्यम से की हुई है बच्चों को क्या करने के लिए, जागरूक करने के लिए। इंटरप्रेन्योरशिप सेल, भाई ज़रूरी नहीं है कि हर बच्चा जॉब ही चाहता हो, ऑब्वियसली बात है केवल पढ़ना चाह रहा हो या फिर कुछ ना कुछ वो एक्सपीरियंस लेना चाह रहा हो इंटर्नशिप और बाकी की चीज़ों से, हो सकता है उसका फैमिली बैकग्राउंड बहुत बड़े बिजनेसमैन का हो, अच्छे अच्छे बिजनेसमैन के बच्चे यहाँ पढ़ने आते हैं, बिल्कुल आते हैं, बच्चे नहीं बच्चियाँ आती हैं, गर्ल्स कॉलेज है, ठीक है। सो भाई वो केवल अपने आप में केवल एक्सपीरियंस लेना चाहती हैं कि आगे का उनका क्लियर है, तो इंटरप्रेन्योरशिप सेल है जो बच्चों को गाइड करता है कि कैसे आप एक अच्छा बिजनेसमैन बन सकते हैं, कैसे अच्छा बिजनेस क्रिएट कर सकते हो, इंटरप्रेन्योर कैसे बन सकते हो, उन बच्चों के दिमाग के लिए ये यहाँ पर हेल्प करता है ताकि वो फ्यूचर में बहुत अच्छा कर पाए। फाइनेंस एंड इन्वेस्टमेंट सेल भी है यहाँ पर बच्चों के लिए। देखो यार आज के समय में आपको बता दें आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया वाला सिस्टम है, क्योंकि महंगाई बढ़ रही है और भारत विकसित तो होता जा रहा है, लेकिन हमें वो फाइनेंस के लिए बड़ी समस्या होती है, कई बार हम मैनेज नहीं कर पाते पैसे को, और वो मैनेजमेंट अगर कोई आपको सिखा रहा है तो उससे अच्छा व्यक्ति कोई नहीं है, क्योंकि फ्यूचर के लिए वो आपको तैयार कर रहा है। सो फाइनेंस एंड इन्वेस्टमेंट के लिए कहाँ इन्वेस्ट करना है, फाइनेंस को कहाँ कैसे आपको पैसे का इन्वेस्टमेंट करना है, फाइनेंस को कैसे कैलकुलेट करना है, सारी चीज़ों के लिए ये फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट सेल है जो बच्चों के लिए सारी के सारे उनके विज़न को उस दृष्टि में, इन फ्यूचरिस्टिक दृष्टि की बात कर रहे हैं हम, वो दिखाता है स्टेक, शेयर मार्केट और तमाम चीज़ों को वहाँ पर आपको समझाता है, सारी मदद यहाँ करता है। और दो ओ ओ ओ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है अलमनाई। क्यों है अलमनाई? वहाँ का नेटवर्क कितना तगड़ा है, वो उस कॉलेज से कितने लोग निकले हैं जो फेमस है।
या फेमस के अलावा उन्होंने कुछ अच्छा किया हुआ है, तभी तो भैया वो कॉलेज अच्छा होता है ना यार। देखो क्या होता है, टीचर महान कब होता है? टीचर महान होता है जब उसका बच्चा उसका नाम करे, मतलब उसका शिष्य नाम करे। तो यही चीज है इन लोगों की वजह से, ये अलमनाई है जिन्हें बहुत नाम रोशन किया इस कॉलेज का। तो ऐसे कितने ही लोग हैं, हालांकि बहुत सारे लोग हैं, लोग नहीं हैं, ये गर्ल्स हैं याद रखिएगा, और ये महिलाएं हैं जो यहाँ से पढ़ी हुई थी और आज अपने आप में और भारत के प्रसिद्ध चेहरों में से एक है। जैसे अंजना ओम कश्यप, इनको तो कौन नहीं जानता, मुझे नहीं लगता कि आप नहीं जानते होंगे इनको, ये बहुत ही फेमस एंकर है भाई, है ना। अंजना ओम कश्यप नाम ही काफ़ी है, है ना। एसले घोष ये जेएनयू स्टूडेंट यूनियन की प्रेसिडेंट रही हैं भाई। आशा अग्रवाल ये इंडियन रनर रही हैं। रेखा गुप्ता पॉलिटिशियंस हैं, है ना। फेंगनन कोन्याक ये एमपी है, एमपी मतलब राज्यसभा में सांसद है, है ना, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, बहुत बढ़िया, है ना। डॉक्टर सुषमा यादव ये मेंबर है यूजीसी की और फॉर्मर वाइस चांसलर रही है हरियाणा के इस कॉलेज की, विद्यालय की, है ना। अनीता करवाल ये आईएएस रही हुई है। इसके अलावा भारती तनेजा ये फाउंडर हैं भारती तनेजा अपीरियल्स की, यानी कि फैशन डिजाइनर टाइप का इनका ये रहा है। रिव्यूज की बात कर लें भैया, बच्चों के द्वारा क्या बोला जाता है, गर्ल्स जो यहाँ से पढ़ चुकी है उनके क्या रिव्यूज रहे हैं, सो वो भी एक बहुत बड़ा फैक्ट होता है ताकि आपको जानकारी मिल जाए। क्योंकि देखो भाई, हमें पता करना है कि गहराई कितनी है, तो पानी में तो उतरना पड़ेगा, है ना। बाहर से दूर के ढोल सुहावने लगते हैं, अंदर वाले लोग ही जानते हैं कि वो कॉलेज और बाकी कैंपस वहाँ की लाइफ कैसी है। सो उन्हीं बच्चों के यहाँ पर कुछ कमेंट्स लिखे हुए, रिव्यूज लिखे हुए। Teachers are so cooperative, college facilities are also on top. तो भाई क्या ही दिक्कत है। इसके अलावा भैया one of the prestigious college in north campus Delhi का, ओए होए होए, placements hello college is very active. अब सी बात है, good platform platform to develop our confidence and personality. देख पा रहे हो ना, इतनी सोसाइटीज हैं, इतने सेल्स हैं जो बच्चों की पर्सनालिटी डेवलप कर देते हैं। बहुत अच्छा great hostel with well maintained food, hi hi, food भी अच्छा मिल रहा है और हॉस्टल फैसिलिटी भी है, तो क्या ही चाहिए भैया, है ना। सो, ये सारे रिव्यूज रहे हैं बच्चों के, जिनके माध्यम से समझ में आता है कि भी आया है Daulat Ram college girls college Delhi university का, और तमाम सारी सुविधाओं के साथ, अच्छे प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स के साथ, और एलुमनाई का तगड़ा नेटवर्क है, सारी व्यवस्था है, बहुत सारी सोसाइटीज है, हर एक चीज। अब भाई क्या ये आपका टॉपेस्ट कॉलेज है या ड्रीम कॉलेज है जिसमें पढ़ना आप चाह रहे थे, तो भाई देख लीजिए यहाँ हर एक चीज़ हमने डिस्कस कर ली है। अब बस काम आपका बचा है, क्योंकि एग्जाम आपको क्लियर करना है, तो सीयूईटी के लिए हो जाइए तैयार। और बाकी दोस्तों में भी इसको शेयर कर दीजिए ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुंचे, और चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि सीयूईटी की हर छोटी बड़ी जानकारी आपको यही मिल जाए। मिलेंगे अगली जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel. And do not forget to like, share and subscribe.